Hey guys recently Netflix पर बहुत सारी टीवी सीरीज आ रही है जो जापानीज एनिमे या फिर animated series पर बेस्ड है, जैसे वन पीस, यू यू हाकुशो और काउबॉय बीबॉप। अब इस लिस्ट में एक और सीरीज का नाम जुड़ गया है, avatar the last airbender. ये सीरीज 2005 में सेम नाम से रिलीज हुई animated series पर बेस्ड है। इस सीरीज के वर्ल्ड में सभी लोग चार ग्रुप में डिवाइडेड है, water tribe, earth kingdom, fire nation और एयर नोमैड। सभी ग्रुप में कुछ लोग अपनी ट्राइब से रिलेटेड एलिमेंट को बैंड कर सकते हैं। ये सीरीज प्रेजेंट डे से सौ साल पहले शुरू होती है, जहां फायर नेशन बाकी ग्रुप्स पर अटैक कर देती है और एयर नोमैड्स को तो खत्म ही कर देती है, लेकिन एंग जो एक एयर बेंडर है वो किसी तरह बच जाता है। एंग करंट जनरेशन का अवतार भी है। इस वर्ल्ड में अवतार वो होता है जो चारों एलिमेंट्स को बैंड कर सकता है, लेकिन एंग की ट्रेनिंग पूरी नहीं हुई थी, जिसकी वजह से वो अभी अवतार की पावर्स यूज नहीं कर सकता। अब एंग अपने वाटर ट्राइब के फ्रेंड्स katara और sokka के साथ अपनी ट्रेनिंग की जर्नी शुरू करता है। इसके अलावा स्टोरी फायर नेशन के प्रिंस zuko को भी फॉलो करती है, जिसे उसके फादर ने अवतार को पकड़ने का टास्क दिया है। एंग की इस जर्नी में उसके साथ क्या-क्या होता है ये सब सीरीज में दिखाया गया है। वैसे तो ओरिजिनल सीरीज में चाइल्डिश एलिमेंट्स थे, लेकिन फिर भी ये बड़े लोगों के बीच में बहुत ज्यादा फेमस है। लाइव एक्शन अडेप्टेशन के लिए इसमें कुछ चेंजेस भी किए गए हैं जो ओरिजिनल सीरीज के फैंस को शायद अच्छे ना लगे। सीरीज में टोटल आठ एपिसोड हैं और हर एपिसोड 50 से 55 मिनट का है, तो आप इसे वीकेंड पर बिंज वॉच कर सकते हो। ये सीरीज animated series के फर्स्ट सीजन को कवर करती है और animated series में टोटल तीन सीजन्स थे, तो हो सकता है इसके भी तीन सीजन बनाए जाएं, लेकिन अभी netflix ने इसका सेकंड सीजन ऑफिशियली अनाउंस नहीं किया। मुझे ये सीरीज फुल टाइम पास लगी। अगर आपको हाई प्रोडक्शन वैल्यू और बहुत अच्छे वीएफएक्स वाली लाइट हार्टेड सीरीज देखनी है तो आप ये देख सकते हो। स्पेशली जब इसमें एलिमेंट्स को बैंड करते हुए दिखाया जाता है वो सीन्स बहुत अच्छे लगते हैं। इसके साथ ही काफी नए क्रीचर्स भी दिखाए गए हैं और एंड में तो आपको गॉडजिला भी देखने को मिल जाएगा। ओवरऑल ये live action series one time watch तो जरूर है। सिर्फ आठ एपिसोड की वजह से इस सीरीज की स्टोरी काफी फास्ट मूव करती है और हर एपिसोड में कुछ ना कुछ नया देखने को मिल जाता है, जिसकी वजह से ये बोरिंग फील नहीं होती। लेकिन स्टोरी के कुछ प्लॉट पॉइंट्स बहुत सिंपल है, जिन्हें देखकर आप आराम से गेस कर सकते हो कि अब आगे क्या होने वाला है। वैसे ये सीरीज परफेक्ट नहीं है, इसके कुछ एलिमेंट्स चाइल्डिश भी लगते हैं, जैसे एंग बार बार बोलता है कि वो अपने फ्रेंड्स पर डिपेंड करेगा और फिर थोड़ी देर बाद डिसीजन लेता है कि उसे अकेले ही अवतार की जर्नी पूरी करनी होगी और फिर नेक्स्ट एपिसोड में यही सब रिपीट हो रहा होता है। इसके अलावा किसी भी कैरेक्टर को पकड़ने के लिए विलन काफी मेहनत करते हुए दिखाया जाता है, लेकिन जब वो पकड़ा जाता है तो उसके लिए बस थोड़े से गार्ड रखे होते हैं ताकि वो आराम से निकल सके। अगर आपको पावर बेस्ड सीरीज देखने में मजे आते हैं और आपको कुछ लाइट हार्टेड देखना है तो आप ये देख सकते हो। मेरी तरफ से इस सीरीज को मिलेंगे पांच में से तीन स्टार। Thank you. Video अच्छी लगी तो लाइक कीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिए।